कुछ किरदार ऐसे होते हैं जो देश के लिए भी मिसाल है और समाज के लिए भी। कामयाबी की कहानियाँ अगर आधी आबादी से आती हैं, यानी महिलाओं से जुड़ी आती हैं, तो देश को उस पर गर्व होना चाहिए, समाज को उससे एक दिशा मिलनी चाहिए। और आधी आबादी यानी महिलाओं को उससे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है, क्योंकि बड़ा बदलाव अगर आपको करना है तो आधी आबादी को उस समान धरातल पर खड़ा होना पड़ेगा जो देश में पुरुषों के साथ कदम ताल मिलाकर चले और कोई फ़र्क ना रह जाए, और उनको भी आप फ़र्क के नज़रिए से ना देखें। अगर ऐसा अनुभव कोई देता है आपको तो उसकी कहानी आपको ज़रूर सुननी चाहिए। ऐसी एक कहानी, ऐसे एक किरदार हम लेकर आए हैं आपके लिए, जिनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ है lakkshmirao, जो कि आ, कई किरदार जीती हुई यहाँ तक पहुँची हैं। उनकी कहानी बहुत दिलचस्प है। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ रोशन मिश्रा। कामयाबी के किस्से, सफलता की कहानियाँ किसको प्रेरणा नहीं देती हैं, लेकिन कई बार ऐसी कहानियाँ आपको सुनने को मिलती हैं जिसमें जो किरदार होता है, जिस जो केंद्र में एक कैरेक्टर आपको नजर आता है, आप उसे सुनते हुए ना सिर्फ प्रेरित होते हैं, कई बार आपको ऐसा लगता है कि शायद मुझे भी ऐसा कुछ करना है या मैंने इसको ऐसे जिया होता तो आज मेरी कहानी अलग होती। उस कहानी को, उस किरदार को बहुत अपनेपन से आप देखते हैं। और ख़ास तौर से कुछ किरदार ऐसे होते हैं जो देश के लिए भी मिसाल हैं और समाज के लिए भी। कामयाबी की कहानियाँ अगर आधी आबादी से आती हैं, यानी महिलाओं से जुड़ी आती हैं, तो देश को उस पर गर्व होना चाहिए, समाज को उससे एक दिशा मिलनी चाहिए। और आधी आबादी यानी महिलाओं को उससे बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है, क्योंकि बड़ा बदलाव अगर आपको करना है तो आधी आबादी को उस समान धरातल पर खड़ा होना पड़ेगा जो देश में पुरुषों के साथ कदम ताल मिलाकर चले और कोई फ़र्क ना रह जाए, और उनको भी आप फ़र्क के नज़रिए से ना देखें। अगर ऐसा अनुभव कोई देता है आपको तो उसकी कहानी आपको ज़रूर सुननी चाहिए। ऐसी एक कहानी, ऐसे एक किरदार हम लेकर आए हैं आपके लिए जिनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ है lakkshmirao, जो कि आ, कई किरदार जीती हुई यहाँ तक पहुँची हैं। उनकी कहानी बहुत दिलचस्प है और एक बिजनेस वुमन के तौर पर उनको सराहा गया है, उनके काम को प्रतिष्ठा मिली है, ब्यूटी pagent में भी वो हिस्सा ले चुकी हैं। लेकिन इसके अलग भी कई ऐसी परतें हैं जो खुलेंगी, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। lakkshmirao जी, स्वागत है आपका।
नमस्ते।
आ, मैंने जो अभी तक आपको जाना है, जितना पढ़ा है आपके बारे में जो पब्लिक डोमेन में है, उसमें यह है कि कई बार आपको सराहा गया है। आ, लंबे वक्त से आपने बिजनेस के क्षेत्र में बहुत काम किया है। आ, ऐसे एंटरप्रेन्योर्स बहुत से होंगे जिनको आपने ट्रेनिंग दी है, जो आप जैसा बनना चाहते हैं। ब्यूटी pagent की बात करते हैं, वो बिल्कुल अलग ही चीज़ है, तो ये कॉम्बिनेशन कैसे बना मैं आगे जानूँगा आपसे। फिर सोशल वर्क को लेकर भी आपने बहुत कुछ किया हुआ है, लेकिन lakkshmirao की नज़र में, क्योंकि हम जब किसी से जुड़ते हैं, जानना चाहते हैं, या आप अपने बारे में जब पढ़ती हैं तो आपको लगता होगा ये मैं ज़्यादा हूँ, ये मैं कम हूँ। ऐसा होता है कि आपके साथ आप अपने आप को क्या मानती हैं, आप कैसे अपने आप को डिफाइन करेंगी, कौन है आप?
नहीं, मैं और भी बहुत कुछ करना माँगती हूँ। मैं जब अपने आप को देखती हूँ, अरे मैंने बस इतना ही किया, और भी ज़्यादा करना है अभी, और भी काफ़ी मतलब मंजिलें हैं जो इनको पार करके हमें एक डेस्टिनेशन में पहुँचना है। उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे आपके साथ, और ताकि मैं रीच हो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, तो इसलिए मैंने Mrs India का pagent तक भी मैं गई। <laughs> मतलब अपने यूथ के लिए मैंने सोच के ही ये भी एक कदम उठाया था कि हम कहाँ कैसे पहुँच सकते हैं मैक्सिमम क्लाइंट्स तक, या का इंडिया इतना बड़ा है, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है कि हम रीच हमारी कहाँ तक, उस समय यूट्यूब नहीं था, फेसबुक नहीं था, तो हम कैसे रीच हो, कुछ ना कुछ तो ऐसा कुछ अलग करना है जिससे हमसे सब लोग जुड़े और हमारी बात उन तक पहुँचे।
उन तक पहुँचे।
तो एक ज़रिया है ये भी, ये सारे जो काम हम कर रहे हैं बीच-बीच में, तो वो भी एक ज़रिया बनाने के लिए कि लोग बदलाव आए और उनको जो है एक मैपिंग मिले, एक अपने लाइफ को जीने का एक मतलब एक जैसा लाइफ नहीं रहता, हमेशा ऊपर नीचे जाता रहता है।
कि लोगों की ज़िंदगी में बदलाव आए। अप्स एंड डाउन्स आते हैं।
तो लोग सोचते हैं कि लाइफ जो है केवल एक जैसी रहती है, एक सिंगल, तो यदि लाइफ लाइन ऐसी स्ट्रेट है तो that means you are dead, there is nothing. तो आपकी लाइफ में जब अप्स एंड डाउन्स रहते हैं और उससे आप कुछ सीख सीख करके आगे जाते हैं, तो ऑब्वियसली आप एक परफेक्ट ह्यूमन बीइंग हो जाते हैं।
आपने, क्योंकि सबसे पहले मैं जिस चीज़ को छूना चाहता हूँ वो आज के समय में बहुत बात हो रही है। बात हो रही है युवाओं को ऐसी ट्रेनिंग देने के लिए जो jobs में वो जाए तो अपना बेहतर कर पाएँ, या कॉर्पोरेट नज़रिए से अगर देखा जाए तो उनकी उपयोगिता ज़्यादा हो, ज़्यादा बेनिफिशियल हो, आ, उनको हायर करना कंपनी के नज़रिए से भी अच्छा हो, यानी स्किल डेवलपमेंट की बात की जा रही है जहाँ पर आपका फोकस बहुत पहले से है।
हम्म। हम्म। यस। हम्म, हम्म।
2012 की एक कंपनी की शुरुआत होती है, लेकिन जो मुझे अभी बातचीत में पता चला ये कई साल पहले भी जाता है।
बहुत पहले।
ये शुरुआत कहाँ से हुई? ये क्यों आपके जहन में आया कि युवाओं को ट्रेनिंग की ज़रूरत है, भले ही वो कितने अच्छे कॉलेज से निकल कर आए हों, लेकिन अगर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आना है, किसी कंपनी में आपको ज्वाइन करना है, तो कंपनी की अपनी डिमांड हो सकती है और आप शायद उसके लिए अभी कैपेबल नहीं है।
हम्म।
क्यों लगा आपको?
यस यस मैंने कंपनी स्टार्ट की थी 2009 में। मैं डायरेक्टर आईटी कंपनी में as a director I was working. वो मैं छोड़ के बाहर निकल के मैंने ये कंपनी स्टार्ट की थी। उसका एक यही मेन ये था मुद्दा कि जो एमबीए कर रहा है, जो बी बी कर रहा है, बी मैकेनिकल कर रहा है, वो जा कर के ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में काम कर रहा है या सेल्स में काम कर रहा है, which was not at all relating. तो लोगों को मालूम ही नहीं है एक्चुअली कि क्या जॉब किस क्वालिफिकेशन के लिए फिट है। सेकेंड थिंग, आपका जब स्किल सेट देखते हैं तो मार्क्स तो रहते हैं 80-90% आपको मिल रहे हैं बट आपके बच्चे को, पर जब वो जॉब के लिए जाते हैं तो एक बार भी मुंह खोल के उनका आंसर नहीं दे पाते हैं।
Right.
That was really really panic. मतलब मैं, मैं जब किसी एक पोजीशन के लिए 2012 की बात बता रही हूँ या 2009 से 12 का जो हमारे कंपनी में कुछ भी ओपनिंग्स आती थी, तो उसके लिए कम से कम एक पोजीशन के लिए 1000 से 2000 तक बच्चे वेट करते थे, क्लाइंट आते थे। और bigger companies like H C गूगल, ये एम्फेसिस, बड़े कंपनीज आकर के इंटरव्यू लेते थे और वो इंटरव्यू में ये मुँह खोल के आंसर भी दे नहीं पाते थे।
करते हैं। अच्छा, मैं ये जानना चाहता हूँ क्योंकि आपका experience all over India, pan India रहा है, ये प्रॉब्लम नॉर्थ के साथ है, ये साउथ के साथ है, नॉर्थ ईस्ट में है, ये ऑल ओवर इंडिया प्रॉब्लम है ये?
यस। ये प्रॉब्लम हर जगह है। ये प्रॉब्लम एक्चुअली यूथ से है, जो फ्रेशर्स है, जो बिल्कुल कि आप कहते हैं कि अभी भी fresh graduates, they came out from college and university, उनके पास एक फियर लेवल उस समय बहुत था। आजकल बच्चे जो है, ये एक स्टेप बाय स्टेप है, प्रोग्रेस दिख रहा है हमारे पास। 2000 के बच्चे जो जो थे, आज के बच्चों में डिफरेंस है।
डिफरेंस है।
Because now the youngster they know everything, because mobile है उनके पास, यूट्यूब है उनके पास, फेसबुक है, थ्रू सोशल मीडिया वो सब कुछ जान ले रहे हैं, क्या है सब कुछ है। बट अब हमारे पास पलड़ा जो है नीचे हो गया कि jobs बहुत कम है उनसे रिलेटेड। और आपने जैसे बोला कि वुमेन्स के लिए, हमारी जो वुमेन्स हैं, आप यदि कोई कॉर्पोरेट बिजनेस मीटिंग देखते हैं तो 80 टू 90% जो पॉपुलेशन आप देखते हो मेंस की देखते हो, आदमी ज़्यादा दिखते हैं।
मैं इस पर आऊँगा क्योंकि मेरे पास एक, मुझे मालूम है कि बहुत सी महिलाएँ, बहुत सी यंग गर्ल्स सुनना चाहेंगी, तो एक पूरा सेगमेंट हम उस पर देंगे क्योंकि आपकी जर्नी पे वो पार्ट बहुत ऐसा है जिस पर फोकस करना चाहिए। मैं बैक टू इसी टॉपिक पर आता हूँ कि आपको लगता है क्योंकि आप ट्रेनिंग देकर उनकी स्किल को इम्प्रूव करते हो और उसके बाद वो jobs में ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं, तो इसका तो सीधा रीज़न साफ नज़र आता है कि हमारे कॉलेज में, हमारे स्कूल्स में वो ट्रेनिंग नहीं दी जाती है या वो शायद अभी भी पुराने ढर्रे में चल रहे हैं जिसमें बदलाव की ज़रूरत है।
हम्म। हाँ जी। रिसेंटली मेरा इंटरव्यू था, मैं इंटरव्यू में हर इंटरव्यू में जो लेटेस्ट जो भी डेवलपमेंट है उसके बारे में बात करती हूँ। जैसे हमारे टीचर्स हैं, टीचर्स भी जो है ओल्ड फैशन स्ट्रैटेजी में पढ़ा रहे हैं। हो सकता है हमारे कुछ यूनिवर्सिटी कॉलेज स्कूल्स में टीचर्स भी शायद एआई नहीं जानते हो।
हम्म, हम्म, हम्म।
हो सकता है स्टूडेंट जानता हो और वो पढ़ने गया है और उसको बहुत ही बोरिंग लग रहा हो, क्योंकि वो वहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस या आपको डिजिटल मीडिया के थ्रू जो एजुकेशन देनी है वो फुली इक्विप्ड ना हो। Faculties trainers has to also develop according to the age, whatever the changes are there. अभी आपका एआई का ज़माना हम कह रहे हैं, पर आपको क्या मालूम है कि गाँव में, शहरों में कितने फैकल्टीज टीचर्स को मालूम है इनके इस टेक्नोलॉजी के बारे में?
Right.
तो how much we are slow down और fast to fully equipped teach the student. Students को पढ़ाने के लिए जो शिक्षक आ रहा है वो फुली इक्विप्ड है कि नहीं, फर्स्ट थिंग हमें देखना है।
नहीं। हम्म।
सेकंड थिंग ये देखना है कि हम तीन साल या चार साल की जो भी डिग्री करा करके बच्चे को बाहर भेज रहे हैं, वो केवल किताबी भाषा सिखा के अच्छा A plus B plus B square कुछ भी बता करके हम भेज दे रहे हैं, पर वो ए क्या है, वो बी क्या है, वो स्क्वायर क्यों डल रहा है, मतलब एक किताबी जो भाषा है, वही दे के जा रहे हैं और वो जो बाहर आता है डिग्री का लेकर के, हमको जॉब जैसे ऑफिस रेडीमेड मिल जाएगा उनके पेरेंट्स का।
ज्ञान है वही दिया जा रहा है।
Being a mother even we also think कि जब जैसे ही बच्चा ग्रेजुएट कर लेगा उसको जॉब तो मिल जाएगी। एक कॉन्फिडेंस है हमारे इंडिया में कि डिग्री करना ही करना है, नहीं है तो तुम कुछ नहीं कर सकते हो, जो कि अब चेंज हो गया है पैटर्न। आप इंटर और टेंथ करने के बाद भी कुछ ऐसे ऐसे स्किल्स हैं जिनको डेवलप करके आप जॉब कर सकते हो।
कर सकते हैं।
पर हमारी क्या है, हमारा नेबर का बेटा बी पढ़ रहा है, हमारे नेबर की बेटी जो है डॉक्टर पढ़ रही है, तो हम उसी में भीड़ में घुसना मांगते हैं, हम अलग कुछ करना नहीं मांगते। वो अलग करने की हिम्मत ही नहीं है हमारे बच्चों में या
मैं एक एक्सपीरियंस से आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ। हम न्यूज़ मीडिया में सालों से काम कर रहे हैं, तो एक रूरल बेल्ट का किस्सा, और I hope बहुत से जो व्यूवर्स हैं वो इससे रिलेट करेंगे। हम कई गाँव में ऐसे देख रहे थे जहाँ पर कंप्यूटर की एजुकेशन दी जा रही है और वहाँ कंप्यूटर नहीं था, तो बोर्ड पर टीचर ने कंप्यूटर बनाया और बच्चों को बताया ये मॉनिटर है, ये माउस है, ये कैबिनेट है, ये सीपीयू है। और आप सोचिए वो बच्चा निकल कर जाएगा और उससे रियल में जब कंप्यूटर मिलेगा तो वो कैसे ट्रेन करता। ये बहुत पुरानी बातें हैं और ये अभी भी कई जगह होता है, बहुत दिक्कत है।
true true true.
आपका अपना एक्सपीरियंस कि कोई आया और आपको लगता हो इसने ये कोर्स किया हुआ है, ये ये सर्टिफिकेट करके आया है और आप हैरान हो गई हो कि इसको तो कुछ भी नहीं पता है, या आपको उनके पेरेंट्स से शेयर करना पड़ा हो कि आप सोच रहे हैं कि इसके पास डिग्री हो गई है लेकिन ये मार्केट में और किसी भी कंपनी में काम करने के लायक स्किल नहीं है।
Yes yes, many times, not only once, बहुत बार हुआ है जब भी हम ड्राइव करते थे जॉब के लिए, जैसे थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स आए और मेरी आदत थी कि जब इंटरव्यू हो रहा है, होने के बाद मैं इंटरेक्ट करती थी बच्चों के साथ, बच्चों के बाद उसके बाद पेरेंट्स के साथ। अच्छा, बच्चा आंसर कैसे दे रहा है, यदि बोर्ड में वहाँ यूनिक्स में या सी सी प्लस में प्रोग्रामिंग में किसी ने फैकल्टी ने भूल से डॉट लगा दिया है तो वो वैसे ही कॉपी में उतार के ला रहा है बच्चा प्रोग्रामिंग को, वो अपना कुछ यूज़ नहीं कर रहा है, वो वहाँ पर मतलब कॉपी करके ला रहा है, उसको वो थरो करके फिर वो जवाब दे रहा है।
ओह गॉड! ठीक है।
तो वो डॉट क्यों लगा वो भी नहीं मालूम है, क्योंकि वो गलती से लगा है, वो वो भी गलती से ही उतार करके वो वैसे ही प्रोग्रामिंग कर रहा है। And when in the real part जब इंटरव्यू हो रहा है, एग्जामिनर पूछ रहा है, तो वो गलत हो जाता है। नहीं मेरा बच्चा तो 80% है, पेरेंट्स ऑल्सो बौखला जाते हैं कभी-कभी कि गलती कहाँ हो रही है, वो इसलिए क्योंकि हम अपना जो बच्चे को अपने आप सोचने की जो क्षमता होती है उसके ऊपर फोकस नहीं करने दे रहे, उनको डिसीजन लेने नहीं दे रहे।
हुँ। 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 हुँ।
अभी ठीक है, but when we compare previous years, और अभी भी बहुत सारे कॉलेजेस में, अच्छा आपका बच्चा यदि जा रहा है कुछ A B C X Y Z university और कॉलेज में, तो हमारा भी बच्चा वहीं जाएगा, या आपके बड़े किसी कॉलेज में पढ़े हैं तो उसी कॉलेज में जाएंगे। ये भी एक ट्रेंड है हमारा, ओल्ड फैशन स्ट्रैटेजीज, जिसमें से हमें निकल के आना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
और education, हाँ, यदि बच्चा बोल दिया नहीं ये यूनिवर्सिटी नहीं दूसरा यूनिवर्सिटी, तो फिर ख़त्म उसकी ज़िंदगी।
यानी बच्चे की जो अपनी स्ट्रेंथ हो सकती है, उसका अपना इंटरेस्ट हो सक
<laughs> नहीं, हमारी बात ही नहीं सुनते हैं, आजकल बच्चे ख़राब है, जनरेशन ख़राब है। इस बात को भी बहुत सारे बच्चों के साथ मैंने डिस्कस किया और अलोंग विद their parents. तो स्किलिंग जब मैंने स्टार्ट किया तो पेरेंट्स का पहला एक फायर क्वेश्चन ये था कि क्या ज़रूरत है स्किलिंग की, क्या ज़रूरत है। 2012 में मैंने शुरू किया, आज गवर्नमेंट या आज प्राइवेट इंस्टीट्यूट में स्किलिंग की बात होती है, मैंने 2012 में ही स्टार्ट कर दिया था। और जिस जब स्टार्ट किया था, मेरे पास जितने बड़े क्लाइंट्स थे जिनको मैंने ट्रेन किया था, उनको jobs पहले मिले थे। एंड धीरे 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 वो स्किल सेट बढ़ा बढ़ता चला गया। अभी जो है स्किलिंग हमारे पास अभी भी मैं करती हूँ, तो 35 टू 40 स्टूडेंट्स को ही मैं अपने क्लास में रखती हूँ। फार्मा का और IT का क्लासेस चलते हैं, उसके बाद उनको प्रैक्टिकल क्लासेस जाते हैं, फिर ऑन जॉब ट्रेनिंग देते हैं, सर्टिफिकेट भी देते हैं, एग्ज़ाम भी होता है, फिर जॉब देते हैं। और इतना वो है कि यदि सॉल्विक्स फोकस इंडिया से या सॉल्विक्स लक्ष्मी मैडम के ट्रेनिंग क्लास से बच्चा निकला है तो उसको ज़रूर सब्जेक्ट आता होगा। वो तीन साल डिग्री में शायद नहीं सीखा होगा, वो यहाँ पर सिक्सटी डेज में ज़रूर सीख के जॉब पालेगा। वो कॉन्फिडेंस मैं दे के भेजती हूँ। वो फाइट करके बाहर निकल जाएगा, वो अपने लाइफ को जी पाएगा। वो एक कॉन्फिडेंस अलग, एक हम लाइफ से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चनर, उनके सब्जेक्ट से रिलेटेड सभी प्रकार की चीज़ों को हम कवर करते हैं उसमें। सिक्सटी डेज में ऐसा नहीं कि फिर वही ओल्ड पैटर्न, बच्चा जा रहा है, क्लास हो रहा है, एग्जाम लिख रहा है, फिर जॉब के लिए जा रहा है, नहीं, हमारा पैटर्न ही बिल्कुल अलग है।
Solvix focus India पर ही बात करते हैं। 2012 में आपने इसे प्राइवेट लिमिटेड किया। ये जो कंपनी बनी उसके बाद इसका पहला सेंटर, मैं शुरुआत से जानना चाहता हूँ, अभी तक कितने स्टूडेंट्स इससे निकले हुए हैं, आपका ट्रेनिंग का तरीका क्या है?
हम्म। हम्म। हाँ।
अगर कोई जानना चाहता है, कोई ज्वाइन करना चाहता है तो किस सिटी में या कैसे कांटेक्ट कर सकता है, और सबसे पहले कि इसकी शुरुआत कैसे हुई, किस शहर से हुई?
मैंने हैदराबाद में, इलाहाबाद में, बैंगलोर में और दिल्ली, ये चारों जगह रखा हुआ है। अभी भी है, ऑन ऑफलाइन ऑनलाइन कुछ ना कुछ हमारे पास जो भी ट्रेनिंग चलता है। हमारे पास चैलेंज कहाँ आ रहा है कि स्टूडेंट्स जो है they are not ready to pay the fee.
Okay.
वो कहते हैं कि हमने डिग्री करा दी, पेरेंट्स कहते हैं we already paid for the degree, again this one, एक काम करिए जॉब पहले दे दीजिए फिर हम ये पे कर देंगे। तो उन जैसे कुछ पुअर कैटेगरी के जो पेरेंट्स हैं उनको मैंने फैसिलिटी दी है कि आपके बच्चे को जॉब हो जाएगी, आ जाएगी, तब आप मुझे इंस्टॉलमेंट में दीजिए।
कितने स्टूडेंट्स अब तक हो चुके?
लाखों तक गए होंगे, क्योंकि मैंने कभी see my Solvix is not limited to only PL balance sheet, मतलब प्रॉफिट एंड लॉस देख करके मैंने कंपनी ना तो स्टार्ट की है, ना मैं कर रही हूँ, ना करूँगी।
I know.
मेरा मेन मुद्दा यही था कि बच्चों को अनएम्प्लॉयमेंट निकालना, जिसकी वजह से मैंने अपनी जॉब छोड़ी और ये कंपनी स्टार्ट की। तो मेरा मेन यही था कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को मैं जॉब दिलाऊँ, मेरा मेन एम वो है थे। तो वो स्किलिंग दे करके, मैं ट्रेनिंग दे करके फार्मा इंडस्ट्री में, IT industry में मैक्सिमम मैंने दिया। और आज जो मैंने 2012 में जिनको मैंने जॉब दिया शायद मिडिल लेवल में या जूनियर लेवल में, आज सीनियर लेवल में काम कर रहे हैं। They call me and they tell me.
तो ये खुशी होती होगी।
बहुत खुशी होती है।
ये जो सफ़र रहा है ये आसान नहीं रहा होगा। किसी के लिए भी जो बिज़नेस वर्ल्ड में कुछ भी करना चाहता है, अपने दम पर आप अगर एक दुकान भी शुरू करते हैं तो आपको मालूम होता है कितनी चुनौतियाँ होती हैं। लेकिन जब आप इस तरह की बात करते हैं कि अगर आप बिज़नेस में कुछ नया कर रहे हैं और कुछ बड़ा करना चाह रहे हैं तो जो विमेन एंटरप्रेन्योर हैं उन्हें भी बहुत दिक्कत आती है। मैं शुरू से जानना चाहता हूँ, यहाँ आएँगे, लेकिन सफ़र जो शुरू हुआ आपका इलाहाबाद से शुरू हुआ।
हम्म।
94 में आपने केमिस्ट्री से वहाँ बीएससी कंप्लीट किया, फिर आपने एमबीए किया। ये सब प्लान था आपका सफ़र कैसे?
एमबीए सिम्बायोसिस से किया और एक्चुअली साउथ में I born but my father went to study AGBSc to you उस समय उन दिनों वही फेमस था।
सिम्बायोसिस से एमबीए किया आपने। hmm. हम्म।
इलाहाबाद शहर में जगह वो शहर ही कुछ अजीब सा मैग्नेट है कि सबको अट्रैक्ट कर ही लेता है। तो my father mother being there and we brought up there completely. मैं हिंदी इसलिए अच्छा बा, बात कर सकती हूँ। मेरी हिंदी हैदराबादी हिंदी नहीं है, इलाहाबादी हिंदी है और मैं हमेशा बोलती हूँ कि मैं भी इलाहाबादी हूँ। <laughs> तो जैसे अमिताभ बच्चन जी बहुत ही फेमस है वहाँ के, तो इलाहाबाद शहर से बड़े बड़े पर्सनालिटीज निकले हैं और वो मैंने कुछ स्केच करके नहीं किया था कि मैं फेमस होऊँगी बाद में, पर हाँ मेरी शुरुआत ये थी कि मेरी लाइफ ऐसी रहनी है और मुझे ये करना है।
हम्म। बिल्कुल।
तो I was trying to get medicine seat, CPMT करके कंबाइंड प्री मेडिकल टेस्ट होता था उन दिनों, उसमें मुझे डेंटिस्ट का सीट आया था।
राइट।
तो मेरे डैडी बोले नहीं मेरी बेटी दांते नहीं उखाड़ेगी। You know that time was very orthodox kind of thing and UP में और इलाहाबाद में पढ़ी हुई लड़की का तो और भी थोड़ी सहमी सहमी में रहती थी, कुछ मुंह खोल के तो बोल नहीं सकते थे हम लोग। और same year I got married when the
medical field में जाना था, लेकिन आपको ऐसा कोई इंटरेस्ट था आपका?
हाँ, एमबीबीएस डेंट, वो भी एक सोशल वर्क की वजह से कि मेरा प्लान ये था कि मैं डॉक्टर होंगी और मैं एक हॉस्पिटल खोलूंगी और मैं सेवा करूंगी जो जो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
तो उस वो एक मेरा विजन था, एक मेरा ड्रीम था हमेशा का। मैं शायद एक दो घंटा ही सोती थी and my father was also interested. वो कभी भी काम से आते थे तो मुझे भी अलार्म लगा के उठ जाते थे। मैं बोटानिकल जितने भी नेम्स थे तुलसी के उसके उसके अभी भी मुझे याद है। <laughs> तो क्योंकि मैं तीन साढ़े तीन चार बजे उठ करके पढ़ती थी एंड उन दिनों ये था कि आप अर्ली मॉर्निंग जो स्टडीज़ करते हैं वो लाइफ लॉन्ग याद रहेगी, तो we we used to follow that. <laughs> तो वो अभी भी मेरा, मैंने अभी रिसेंटली जैसे यूके डायरेक्टरशिप से मैंने काउंसिल ऑफ यूके जो इंस्टीट्यूट है वो भी किया मैंने।
मैं आऊँगा इस पर, मैं फिर से 94 ले जाना चाहता हूँ आपको।
हाँ,
94 में ग्रेजुएशन खत्म होता है और
शादी भी तभी हो जाती है और उसके बाद मैं हैदराबाद आ जाती हूँ साउथ में।
ठीक है,
It's a 360 degree change of my life.
change.
In food, in language, in all people, no no one is there. मतलब आपके चारों तरफ सब अजीबो-गरीब चीज़ हो रही है। ऑल ऑफ सडन <laughs> जहाँ पर आप नेतराम जी की है मतलब इलाहाबाद में नेतराम जी की जो कचौड़ियाँ खाते थे, जलेबी समोसा खाते थे, यहाँ के idli dosa, completely different language, I don't know Telugu also.
हाँ, कचौड़ी। <laughs>
तो स्लोली स्लोली मैंने कहा कि मैं पता नहीं कहाँ फंस गई हूँ, समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि डॉक्टर होना है, शादी होने के बाद ऐसा एक एनवायरनमेंट देखना, it was so shocking for me.
तो ये एमबीए तब तक नहीं हुआ था। Hmm.
And in laws were also orthodox. वो चाहते थे कि नहीं मेरी डॉटर इन लॉ कहीं कुछ काम ना करे। मेरे फादर भी uh, मतलब यहाँ पर साउथ में बहुत ही नामी मतलब फैमिली के थे, तो उनको भी पसंद नहीं था कि मेरी बेटी बाहर जाए और काम करे, कुछ करे। तो but still I said no, I will, I'm going as a faculty and I have joined that time it was BDPS करके कोर्सेस रहते थे कंप्यूटर क्लासेस के, in which I was the faculty. तो फर्स्ट जॉब मेरी फैकल्टी की थी और मेरी जॉब की सैलरी जो थी 1500 थी।
मैं आ रहा था इस पे कि कहाँ से सफ़र शुरू हुआ।
<laughs> 1500 सैलरी लेकर के मेरी बेटी करेगी जॉब। मेरे पापा बात नहीं किए, मैंने कहा अब करना पड़ेगा क्योंकि मुझे यदि आपने डेंटिस्ट नहीं बनने दिया, आपने <laughs> कुछ और शादी करा दी मुझे, ठीक है कोई बात नहीं, बात नहीं किया कोई बात नहीं, पर मैं जॉब नहीं छोड़ूँगी। जब मैं ये सब करते हुए एमबीए भी हो गया और director as a director IT company में गई, तो मुझे कुछ सेटिस्फैक्शन नहीं रहता था जॉब करने पर। मुझे लगता था मुझे कुछ और करना था, मुझे कहीं और फंसती जा रही हूँ मैं। तो रातों रात मुझे उन दिनों 2.5 लैक्स की पैकेज की जॉब छोड़ के मैं आ गई। मेरे हस्बैंड ने कहा ये, ये पागल हो गई है <laughs> कोई ढाई लाख का पैकेज का कोई छोड़ के आता है। He was also very upset, my mom, my sis कि इसको हो क्या गया है। मैंने कहा नहीं मुझे एक कंपनी स्टार्ट करनी है। कहते हैं आप अब ये नया क्या है <laughs> ये ठीक तो था, अच्छा तो था, अच्छा खासा फिक्स्ड एक कंपनी अमाउंट आ रहा था, तुम भी यहाँ पे। मैंने कहा नहीं मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रहा है, मुझे कुछ और करना है। दैट पिंच वाज देयर कि something I have to do. And I travelled also other countries. उसी समय मैं बहुत जगह विजिट करती थी, देखती थी कि वहाँ ये टेक्नोलॉजी पर कैसे काम हो रहा है, वहाँ पर ये कैसा इंफ्रा है, वहाँ कैसे एक्सपोजर मिल रहा है लेडीज़ को, गर्ल्स को कितना अच्छा उनको वेटेज मिल रहा है जो यहाँ पर नहीं है। और हमारे साउथ में भी ऑर्थोडॉक्स था सिस्टम, मेरे इन लॉज की तरफ से भी हम, हमको भी अपना चेंज करना है, हमारे भी सोसाइटी है, हमारा भी स्टेट है, तो उसको भी चेंज करना है बोल के मैंने कहा ठीक है मैं कंपनी में अपनी स्टार्ट करूँगी। और रातों रात फोकस इंडिया इसीलिए नाम रखा था कि मैं अपने इंडिया, अपने भारत को फोकस करते हुए शहर से, किसी स्टेट से लिमिटेड होके नहीं, अनलिमिटेड होके काम करना है बोल के स्टार्ट किया था। तो इलाहाबाद शहर, दिल्ली, बैंगलोर और हैदराबाद को इसीलिए मैंने चुना था ताकि वो पूरा मेरा जो तीनों स्टेट का जो ब्लेंड है वो मैं सेटिस्फाई कर सकूँ।
तो ये आपका ब्रेन चाइल्ड था, मतलब ये जो डिसीजन था अपनी कंपनी शुरू करनी और ये एक प्रॉब्लम नज़र आ रही है जिसको आपने नोटिस किया, क्योंकि बिजनेस में आप प्रॉब्लम सॉल्व ही करते हैं एक तरीके से।
हम्म हम्म।
तो ये आप अकेले था या कोई टीम?
अकेले।
अकेले था?
नहीं नहीं, अकेले था पूरा। अ, मैंने अभी तक जितना भी कोई भी प्रोजेक्ट किया अकेले ही मैंने किया है। मैं किसी की बात नहीं सुनती, I am so stubborn.
अब जानना है मुझे चैलेंजेस। चैलेंजेस तो आते हैं, मतलब हर किसी की लाइफ में अगर आप कुछ भी काम कर रहे हैं तो उस चैलेंज को मना नहीं कर सकते, लेकिन ये भी सच्चाई है कि अगर आप महिला हैं तो कई चुनौतियां आपके सामने ज़्यादा होंगी, हो सकती हैं, जिस पर आपने बात भी की है।
हम्म। बहुत, बहुत।
आपको लगता है सीरियसली कि बिजनेस वर्ल्ड में आ, महिला के तौर पर अगर आपको कुछ करना है और कुछ मकाम हासिल करना है तो पुरुषों के मुकाबले टफ है?
टफ और इजी एक तो वर्ड हम हम नहीं बनाया है। हमें एक ग्लास वहां से पानी निकाल के पीना तो किसी के लिए वो भी टफ होगा, नहीं एक उठा करके पी लेंगे वो भी इजी होगा। तो ये जो परिभाषाएं हम लोग बनाते हैं ना, टफ है, इजी है, ये आदमी का ही काम है, ये औरत का काम है, किसने बनाया है? ये हमारे ही सोसाइटी के लोगों ने ही बनाया है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब मैं निकल के आगे आ सकती हूँ तो क्यों देश की सारी औरतें आगे आके काम नहीं कर सकती हैं? क्यों मतलब मेरे जैसा आज के वक्त में इजी है।
आज के वक्त में तो बहुत ईजी है, लेकिन आपने जब शुरू किया और उससे पहले भी बहुत सी बिजनेस वुमेन जिसको देखकर आप इंस्पायर हुई होंगी।
नहीं नहीं, आज के वक्त में इजी है कुछ जगहों पर, कुछ हमारे नेटवर्क में, बट आप यदि बियॉन्ड क्रॉस करके जाएंगे तो वहाँ अपनी फैमिली में उन लोग औरतों को आगे आने नहीं देंगे।
ओके,
आप अभी भी देखोगे बहुत सारे फैमिलीज में, मैं भी देखती हूँ, एंड they सी कि बिजनेस वुमेन है तो she must be outspoken और मतलब बिल्कुल ऑर्थोडॉक्स नहीं है या कल्चर नहीं है। पर मेरे घर में, हाँ, ये पर मेरे घर में दोनों टाइम दिया जलता है, शिव जी पर जल चढ़ाया जाता है।
तेज तर्रार है।
यदि मैं बाहर निकली हूँ तो मेरे बच्चे फॉलो करते हैं। तो वो कल्चर हमारी अपनी जगह है, आस्थी आस्था अपनी जगह है, हम सारे रिचुअल्स को फॉलो करते हैं। तो आप बिजनेस वुमेन हो गई तो आप खाना नहीं बनाएंगी, मैं खाना भी बनाती हूँ, बहुत उम्दा खाना बनाती हूँ।
नॉर्थ इंडियन या साउथ इंडियन?
दोनों, कॉन्टिनेंटल भी। I prepare pasta as well, और मेरा साउथ इंडियन खाना भी सबको पसंद आता है और मेरे नॉनवेज भी सबको पसंद आता है, या नॉर्थ इंडियन में भी छोला भटूरा, पंजाबी डिशेस भी मैं बहुत अच्छा बनाती हूँ। I love cooking. ये आपके ऊपर है क्योंकि औरत का पहला धर्म ये है कि आप अपने बच्चों को देखें, फैमिली को देखें, ये नहीं कि मुझे ये नहीं करना है, बस इतना ही करके मैं घर आऊँगी वापस और मैं चली जाऊँगी। लिमिटेड नहीं रखना है। औरत का फर्स्ट क्या है रिस्पॉन्सिबिलिटी बच्चों को, फैमिली को देखना। उसके बाद एक्स्ट्रा टाइम आपको जब कुछ मिल रहा है तो उसमें आपको अपना करियर पर फोकस करना या आप जो इंटरेस्ट रहती रखती हैं इन एरिया में उसमें आपको निकल करके आना, उसमें सीखना, उसमें पढ़ना, उसके ऊपर फोकस करना। ये नहीं कि हम कुछ नहीं करेंगे, हम बस यही <laughs> करेंगे बैठ करके, हम अ, कुछ काम नहीं करेंगे, ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि औरत का फर्स्ट धर्म है, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जहाँ पर भगवान नहीं पहुँच सकते, वहाँ माँ पहुँचने के लिए माँ-बाप को बनाया गया है।
नो डाउट, राइट।
तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी हम लोग को शेयर करनी चाहिए और उसके ऊपर भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे भी हमारी फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो वो हमारा हमारे घर का एक कल्चर है, वो हम लोग फॉलो करते हुए आ रहे हैं। अभी औरतों को जो है जैसे अच्छा एक इंफ्रा दे कर के गवर्नमेंट जैसे कर रही है, अभी बहुत सारे प्रयास कर रही है। अ, उसकी वजह से उसमें कुछ मैं देख रही थी बहुत सारे फ्रीबीज़ दे रही है। jobs नहीं है तो यंगस्टर्स को, यूथ को फ्रीबीज़ मिल रहा है या लेडीज़ को आधार कार्ड के ऊपर हॉस्पिटलाइजेशन में, हेल्थ केयर में भी गवर्नमेंट दे रही है। उसी तरीके से ये औरतों को भी समझना है कि बहुत सारे चेंजेस हो गए हमारे चारों तरफ, अब हमें चेंज होना है। हम अ, अपनी रूढ़िवादी अ, धारणाओं से निकल करके बाहर निकलेंगे तो उसमें एक आपको ईज़ी है या टफ है, हम हम आदमी हैं, हम औरत है, वो तो बिल्कुल सोचना ही बंद कर देंगी जब आप बिज़ी हो जाएँगी तो।
मैं इजी टफ से अलग दूसरे तरीके से पूछता हूँ, आप आपके जो सामने चैलेंजेस आए हैं, कोई ऐसी स्टोरी है जो आप शेयर करना चाहें, जो आपको लगता है कि अगर आप कभी किताब लिखेंगी अपने ऊपर तो वो किस्से ज़रूर शेयर करने चाहिए, जिससे लोगों को, स्पेशली जो यंग एंटरप्रेन्योर हैं, महिलाएँ हैं, उनको कुछ इससे सीखने मिल सकता है?
लोग सोचते हैं कि अ, पैसा है होगा, घर में सब सपोर्ट करते होंगे इसलिए बिज़नेस वुमन हो गई, इनको क- आसानी है। नहीं, मैं पैसे को मतलब अहमियत है, पर पैसा है तो ही ये काम होगा कह के मैंने कभी नहीं सोचा। डीमोनेटाइजेशन आया था, मुझे सैलरी देने के लिए अ, स्टाफ को पैसे नहीं थे, बिल्कुल नहीं थे, क्योंकि सारे मेरे अ, जो भी छोटे-मोटे थे मेरे इनवॉइसेस वो होल्ड हो गए थे और जो हो जो क्लियर हो गए थे वो दे दिया गया था, बाकी आगे कैसे चलेगा, और वो बहुत ही पैनिक सिचुएशन थी। मैंने सोचा कि अब मैं क्या बंद कर दूंगी? मैंने कहा नहीं, बंद तो नहीं करना है इसको, इतना कष्ट उठा के जब यहाँ तक लाई हूँ तो भगवान भी है और मेरी मेहनत है, मैं कुछ ना कुछ करके इसको आगे लेके जाऊंगी। तो वाटर एटीएम का उस उन्हीं दिनों वो कॉन्सेप्ट जो है मेरे माइंड में आया। देखिए 2012 में वाटर एटीएम का कॉन्सेप्ट हम लोग सोच ही रहे थे क्योंकि I was in technical also director, तो 12 स्टेजेस में प्योरिफिकेशन वाटर एटीएम हम लोग ने बनाया।
hmm, hmm.
तो आप उस चैलेंज को या आप अपनी प्रॉब्लम जब आती है लाइफ में उसको भी एक अपॉर्चुनिटी की तरफ कैसे मोल्ड करके लेती है वो आपके ऊपर है। आप चाहिए तो आप खड़ी हो जाइए, ख़त्म कर दीजिए।
आप चाहिए तो वो उसको अपॉर्चुनिटी के लिए तरह लीजिए। ये तो आपके ऊपर है, आप कितना स्ट्रांग हो उस सिचुएशन में। इतना पढ़ाई लिखाई करने के बाद, इतना सपोर्ट लेने के बाद फैमिली का, यदि आप छोटी सी प्रॉब्लम में आकर के you shattered completely, then what is the use of education system. हमारे जितने धर्म हैं, जितने भी चारों पांचों धर्म में क्या सिखाया जाता है? To make human being strong only. Life is not easy. मैंने जितना कष्ट उठाया तो शायद मैं बता सकती हूँ कि शायद कोई और दूसरी औरत होती तो शायद रुक गई होती या ख़त्म कर दी होती, मतलब solvix इतने साल तो नहीं चलता। <laughs>
तो ये ये आपको लगता है कि वो जो चैलेंजेस आपके सामने आए उसकी वजह से आप जहाँ पर हो आज हो, क्योंकि उनका एक तरीके से आपको आपको जब टेस्ट करती है डेस्टिनी, आपकी लाइफ, चैलेंजेस आते हैं तो आपको और निखारते हैं, अगर आप उससे निकलते हैं, ऐसा लगता है आपको?
हाँ, I believe, I believe, I believe in destiny, I believe in God. तो भगवान ने बहुत सारी परीक्षाएं ली, वो थक भी जाते हैं। <laughs> बहुत सारी परीक्षाएं अभी और कितने लेंगे मुझे नहीं मालूम, क्योंकि जब मैं वाटर एटीएम मैंने स्टार्ट किया था जैसे, या solvix स्टार्ट किया था, बहुत बड़ी प्रॉब्लम चैलेंज ये था कि इसको एक्सपेंशन के लिए हमें फंडिंग कहाँ से मिलेगी। ट्रेनिंग सेंटर के लिए जब तक आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट पीएल बैलेंस नहीं दिखाते तो आपको लोन बैंक सैंक्शन नहीं करती है। मुझे फैमिली की तरफ से सपोर्ट नहीं लेना था क्योंकि ये तो मेरा अपना था ना, it was my own journey, own strategy, own things, तो मुझे लेना ही नहीं था। क्योंकि very first when I started, मेरे रिपोर्टर्स और जो फर्स्ट इंटरव्यू हुआ था या मैं कहीं जाती थी तो वो यही कहते थे आप तो वेल बिलोंग फैमिली से हैं, आपको क्या करना है, आपका इनिशियल नाम सुनने से ही आपको क्लाइंट्स आ जाएंगे। तो that made me very upset. I was completely shattered कि ये क्या है, मैं इतना कष्ट उठा रही हूँ, it is not because of my family initial or surname, it is my name and my effort completely. No one have uh, else have given any single help for this. And मैं अपना नाम खड़ा करूंगी और इसको आज तक मैंने अपना ही नाम lakkshmirao के नाम से ही किया है, कोई इनिशियल मैं यूज़ नहीं करती हूँ until unless it is not any passport और बैंक सिग्नेचर्स, that's it. <laughs>
वो जो आ, मैं आऊँगा और चीज़ों पर, लेकिन जब आप महिलाओं की ऐसी जगह बात कर रहे थे जिनके लिए वाकई आज के वक्त में भी चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन ये भी स्टोरीज हमें देखने को मिलती है, स्पेशली सहकारी जो संस्थाएं होती हैं, और हमने देखा है कि वो आज़ादी के बाद से ही महिलाओं ने अलग अलग ग्रुप्स बनाए रूरल बेल्ट में, गवर्नमेंट ने उसे सपोर्ट किया, मोदी गवर्नमेंट में तो एक मिनिस्ट्री भी उसके लिए बनी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप बहुत स्टोरीज मिलती है, स्पेशली लिज्जत पापड़ की अगर आप देखते हैं, अमूल की देखते हैं आप, ऐसे बहुत से सहकारी, तो आपको लगता है, और बहुत सी जो लखपति दीदी की बात भी पीएम मोदी बार बार मंच से कर रहे हैं, तो एक कोशिश हो रही है गवर्नमेंट की और अलग अलग जगहों पर हुई है कि जो ऐसी विमेन हैं जो घर से बाहर नहीं निकल सकती हैं, लेकिन वो किसी ना किसी प्रोडक्ट को बनाने में सक्षम है और एक ग्रुप्स में काम कर सकते हैं, वो एक बिजनेस खड़ा कर सकते हैं।
हम्म। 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 हाँ।
आपको लगता है ये आइडिया बहुत अच्छा है और उसको आप देखती हैं तो कैसे देखते हैं?
नहीं अ, क्यों नहीं निकल सकती हैं, अभी भी नहीं निकल सकती तो फिर कब निकलेंगी औरतें अब घर से बाहर? <laughs> सबसे बड़ा चैलेंज ये है। अभी अ, इतना फैसिलिटी यदि गवर्नमेंट सोचती है, दिखाती है एक रास्ता औरतों को, क्योंकि मैं सोचती हूँ कि यदि ये अपॉर्चुनिटी, ये अवसर को यूज़ करते हुए अभी भी औरतें नहीं बदलेंगी तो फिर कब बदलेंगी? क्योंकि हम लोग जब पढ़ते थे, तो 1994 की बात कर, कर रही हूँ, उन समय हमें कोई गाइड करने वाला नहीं था, कोई पॉलिसीज ऐसी कुछ नहीं थी कि हम उनको देख के, सोच के, करके कर सके।
इंफॉर्मेशन भी नहीं थी।
इन्फॉर्मेशन तो छोड़िए, मेलिंग सिस्टम नहीं था, ना सोशल मीडिया था। तो हमें जब कुछ नहीं होते हुए इतना स्केच करके अपनी लाइफ को सुधार सकती हूँ, तो आज तो गवर्नमेंट और आपकी फैमिली में और आपके मोबाइल में इतनी चीज़ें हैं, आप कुछ भी कर सकते हो अब तो।
यानी आप मानती है कि आज के वक्त में शुरू करना हो तो आज के वक्त में आप ये मत बोलिए टफ है, मुश्किल है, कुछ नहीं मुश्किल नहीं।
बहुत ईजी है, टफ नहीं है, मुश्किल नहीं है। अब वो अपने आप कुछ बनाई हुई रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो कर रहे हैं, तो वो आप, आप उसके लिए फिर ब्लेम नहीं करिए कि गवर्नमेंट ने कुछ नहीं किया।
लक्ष्मी जी को अब जब आप, आप अपने आप को देखती हैं, क्योंकि बहुत से काम आपके सराहे जा रहे हैं जो कि बिजनेस से जुड़े हुए हैं, लेकिन फिर ऐसे में सवाल उठता है कि ऐसा क्या लगा आपको कि ब्यूटी पेजेंट्स में भी आप कुछ ट्राई कर सकती हैं, कहाँ से ख्याल आया आपका? वो 2016 से जो जर्नी शुरू होती है वो
94 में मैरिज हो रही थी तो मैंने देखा था सुष्मिता सेन को क्राउनिंग हो रही है।
94 में, हाँ।
मैं, मैं टीवी उस समय हम लोग का एक टीवी सब लोग मिलके जो फैमिली देखती थी वो ऐसा कुछ स्पेशल चीज़ें होती थी तभी देखते थे। तो मैंने कहा सब लोग यूनिवर्सिटी में बोलते थे Lakshmi you have really good height and everything, you are spoiling your life marriage करके, क्यों नहीं तुम मॉडलिंग में जाती हो। तो वो एक रहता है कि ए, हर एक जो भी है गर्ल और women, they are beautiful, how they exhibit the, they pose before the world, it's up to them.
hmm.
तो मुझे ये था कि हाँ मैं भी कर सकती हूँ, पर अभी नहीं, थोड़ा मैं एस्टैब्लिश हो जाऊँ, क्योंकि मैं एक ऑर्थोडॉक्स एनवायरनमेंट से निकल के आई थी और दूसरे ऑर्थोडॉक्स एनवायरनमेंट में अटकी हुई थी, और मुझे अपनी लाइफ में कुछ प्रूव करूँगी तभी ये लोग सुनेंगे, वरना नहीं सुनेंगे।
<laughs> हाँ।
अचानक से मैं शादी होने के बाद कहूँगी कि मैं पेजेंट में जाना मांगती हूँ तो कोई नहीं सुनता।
राइट।
अब lakkshmirao पैन इंडिया में नाम हो
यानी मैं मान लूँ कि आपको उस समय भी था जहन में ऐसा कि ऐसा कुछ अगर मौका मिले तो मुझे ज़रूर करना है।
करना है। और उसके बाद जब लोग जानने लगे who is lakkshmirao and what is Solvix, तो एक स्टैंपिंग हो जाती है कि हाँ she is a corporate woman बोल के, it is approved now. And in laws हो, घर पर हो, कुछ भी हो, हाँ ये कुछ कर रही है तो कुछ आ,
मुझे उसकी कहानी जाननी है कि ये 2016 में जब आप Mrs India में कॉन्टेस्ट में आई, उसके ठीक पहले जब आपने ये फैसला लिया, शेयर की story with your friends and family, क्या था वो और कैसा रिएक्शन था?
हम्म। हम्म, हम्म।
जीतने के बाद का तो मुझे पता है कि बेहतर लगता है, लेकिन उसके पहले अचानक ये हुआ, तब क्या हुआ?
<laughs> सब कुछ अच्छा रहता है। अप्लाई करने के बाद तो मैंने किसी को नहीं बताया पहले। <laughs> मैं बहुत सोच के मैंने अप्लाई किया, पर मेरे, मेरे सबकॉन्शियस माइंड में था कि मैं एक दिन ये लेके आऊँगी, वो भी नेशनल क्राउन लेके आऊँगी। और after marriage in those days, वो भी देखिए 2016 या 15 में जो ये पेजेंट स्टार्ट हुआ था फॉर मैरिड वुमेन्स, वो भी शायद लकली वो जैसे लगता है कि उस समय स्टार्टिंग ही था, उसके लिए भी चैलेंज मैंने ही स्टार्ट किया कि, अ, पूरा जर्नी जो स्ट्रगलिंग था वो मैंने स्टार्ट करके उसके लिए भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल प्रूव करके रखा आगे आने वाली जनरेशन को कि after marriage you, you can dream anything, you can become and you can achieve. तो उसके लिए आपको स्ट्रगल तो करना है, कष्ट भी उठाना है, हार्ड वर्क करना है, सब कुछ भगवान करेगा कह के बैठना नहीं है, आपको खुद खुद करके आपको अपना चैलेंज को एक्सेप्ट करना है।
राइट,
तो 2016 में जब आया तो अप्लाई तो कर दिया, आपने पूछा कैसा था, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैंने बताया नहीं, बताने के बाद धीरे-धीरे जब सबको बताया तो सब लोगों ने कहा yes Lakshmi you can do it, क्योंकि साउथ में थोड़ा सा, अ, वुमेन्स जो है रिजर्व रखते हैं, मैरिज के बाद तो सोचिए उन, वो तो ख़त्म ही हो गई उनकी लाइफ।
बताया नहीं।
तो वो, कुछ जो क्लाइंट्स थे इंटरनेशनल और मेरे फार्मा और IT के clients, they were happy, they accepted. हाँ, कुछ, अ, हमारी तरफ के लोगों ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, it will be very tough, बहुत, अ, मतलब कैसे कर पाओगी तुम, अ, साड़ी पहन करके जो फूल लगा के ग-, बालों में तुम <laughs> दिया जला करके, इतनी कल्चर्ड वुमेन को हम लोग उसमें कैसे एज्यूम करेंगे। मैंने कहा करो, मैं चेंज करके दिखाऊँगी <laughs> अपने आप को, और मैंने किया अपने आप को, पीछे नहीं जाऊँगी, मैं करके दिखाऊँगी।
इसमें सेकंड थॉट नहीं था कि पीछे हट जाए।
मैंने, अ, 3 महीने का जो ग्रूमिंग क्लास था, फिर वहाँ जाके हम लोग को जो ट्रेनिंग दी जाती है उसमें हम लोग गए, और the first application first round के लिए 6500 एप्लीकेशन। मैंने कहा थ्रू आउट इंडिया से 6500 आए हैं, मैं तो कलर भी कम है, साउथ की हूँ, मुझे तो कोई लेगा नहीं, <laughs> मुझे धकेल देंगे।
और कितने शॉर्टलिस्ट होने थे लास्ट?
फर्स्ट में होने के बाद जो है सेकेंड राउंड आने से पहले जो फर्स्ट राउंड था बहुत टफ था, उसमें उन लोगों ने एक्सपीरियंस वाइज सब देखा, तो उसमें मेरा ये कॉर्पोरेट का एक्सपीरियंस उनको बहुत अच्छा लगा। वाटर एटीएम का भी मैंने किया काम, वो अच्छा लगा उनको, पेजेंट्स को, तो उसके बेसिस पे शायद मैं, मुझे उन्होंने ले लिया। And almost 450 only they got shortlisted for second round.
Okay,
And 450 होने के बाद फिर सेकेंड राउंड होने के बाद फिर वो क्वेश्चनर्स भेजते हैं, फिर, अ, टेलीफोनिक राउंड होता है, उसमें फिर 45 ही थे।
45 में फिर जाते हैं वहाँ पर, चेन्नई में हमारा हुआ था, उसमें राउंड्स होते हैं, फिर कल्चरल, फिर आपका जो राउंड होता है वेस्टर्न का, सारे राउंड्स हमारे, फिर क्वेश्चनर का, everything again. Mrs India, Miss India almost same है, आपका स्विमिंग का जो रहता है राउंड वो नहीं रहता, बाकी सब सेम है।
वो नहीं रहता। अच्छा, इससे ही रिलेटेड मेरा क्वेश्चन है कि ब्यूटी pagent जो भी होते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड, कई बार क्रिटिसाइज भी होते हैं, अ, जो ब्यूटी स्टैंडर्ड्स हैं, जो खूबसूरती के मानक इसमें तय किए गए हैं, आप उससे, आपको लगता है कि उसमें बदलाव की ज़रूरत है?
हम्म।
क्योंकि एक सर्टेन फिगर है, एक सर्टेन तरीका है, तो आप उस तरह के पेजेंट्स में जा सकते हैं। Mrs India में आपने कहा कि उसके अलावा बहुत कुछ मायने रखता है, आपने लाइफ में क्या कुछ किया वो कंसीडर हुआ, लेकिन इस तरह के जो ब्यूटी स्टैंडर्ड्स हैं वही खूबसूरती के मानक हो सकते हैं, या इसमें आपको लगता है कि हाँ।
किया, यस यस। खूबसूरती सब खूबसूरत है, आप अपनी खूबसूरती को चार चाँद कैसे लगाते हो आप अपने अपने ऊपर है। यदि घर में बैठे हो आप कुछ कर नहीं रहे हो, बस जाके क्राउनिंग कर रहे हो, and this crown which I own is national level, it was not particular कि आपका एक डिस्ट्रिक्ट का या स्टेट का है। नेशनल लेवल में जब क्राउन आपको आया है तो that my responsibility कि पूरे हर जगह जो भी सोशल अवेयरनेस है और सोशल कॉज है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मैं ले रही हूँ।
हम्म।
ये नहीं कि क्राउन पहन के बस घर बैठ गई हूँ।
तो ये क्या पेजेंट्स की तरफ से होता है कि आपको ये ये सोशल वर्क में जैसा होता है कि
It's a big responsibility. नहीं, it is up to you. आपका वही है, जैसे क्राउन होने के बाद कुछ लोग कुछ नहीं करते हैं, but it is actually responsibility. National crown holder मतलब आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये कि आप इंडिया का नाम, भारत का, अपने देश का नाम और कितना ऊपर ले सक ले जा सकते हैं और उसको कितना इम्प्रूव कर सकते हैं। It is not only wearing the crown and sitting in your home, there is no use. Value आपकी कब एडेड होगी? वैल्यू एडेड कुछ आप करोगे तभी होगी। और सुंदरता आप जो बोल रहे हो, हो सकता है आप अब आजकल nowadays so many uh, different technology came through which you can become beautiful.
Yes.
Natural beauty हम लोग ज़्यादा फोकस करते हैं। हम 1994 से हम इलाहाबाद में भी रहते थे, आ, उस समय भी मुल्तानी मिट्टी यूज़ करती थी, आज भी मुल्तानी मिट्टी, बेसन और <laughs> मलाई यूज़ करती हूँ। No unnatural thing, no cosmetics, no nothing. But yes, natural जित, जितनी आप यूज़ करोगे उतना अच्छा है। और सुंदरता आप बोलते हो तो that is a kind of what you intake that will come on your face. आप जो भी खाओगे, जो भी सोचोगे, जो यहाँ है वही दिखेगा। आप यदि उदास हो तो तुरंत आपके फेस पे कैसे एक्सप्रेशंस बदलते हैं, तो that is also one part, bigger part.
राइट राइट।
इसमें बहुत दो तीन घंटा बैठ के बात कर सकते कि क्या खाने से क्या होता है, वो एक आपको एक और दो तीन चैनल एपिसोड बनाना पड़ेगा उसमें। बट वही है, यदि कलर की आप दे बोलते हो, ऐसा नहीं है कि सांवले लोग सुंदर नहीं है या कलर की ही इम्पोर्टेंस दी जाए। जिनका कलर कम है वो भी बहुत स्किल्ड रहते हैं।
अपने नज़रिए से, अपने तरीके से लोग खूबसूरत हैं।
खूबसूरत है। आप अपने आप को कैसे प्रोजेक्ट करते हो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर
अच्छा 2016 के बाद का जो उसके बाद जो इवेंट हुआ उस उसके बारे में थोड़ा-सा बताइए जब इंटरनेशनली आप
या नेशनल प्लेटफॉर्म पर? हाँ, जब Mrs India का क्राउन हो जीत गई, उसके बाद Mrs Asia international pageant 11 countries के बीच में भी मुझे सेलेक्ट किया गया। तो दैट इज़ अचीवमेंट. बट मेरा वो पैशन था, मेरा वो इंटरेस्ट था कि मुझे क्राउन जीतना है। बस उस क्राउन के बेस पर मुझे कोई मूवीज़ के ऑफर्स आए, टीवी टेलीविज़न सीरियल्स के आए, पर मेरा एम मेन क्या था, फोकस क्या था, अनएम्प्लॉयमेंट हटाना, जो मैं पहले से करते आ रही थी।
अच्छा उससे डीरेल नहीं हुए, आपको ये अभी भी है कि वो मेरा मुझे मतलब lakkshmirao को जाना जाए तो कॉर्पोरेट वुमेन के तौर पर जाना जाए, बाकी एडिशनल है।
हाँ। I am corporate woman, yes. हाँ, हाँ। बाकी एडिशनल है, बाकी मेरा पैशन है, इंटरेस्ट है, हॉबी है।
मतलब वो जो कोर काम है उसे आप छोड़ने वाली तो नहीं है।
छोड़ नहीं, मैं कभी भी नहीं छोड़ूँगी बोल करके बहुत लोगों ने सोचा कि मूवी में आएँगी तो ये छोड़ देंगी, ऐसा भी कुछ नहीं है, उसके लिए भी मैं टाइम निकाल लूँगी।
अच्छा मैं ब्रीफली और एक चीज़ जानना चाहता हूँ, वो है सोशल वर्किंग जो आपकी जो भी समाज में आप काम कर रहे हो, थोड़ा-सा उसके बारे में बताइए, कहाँ से शुरू हुआ और अभी आप किस-किस क्षेत्र में आप कुछ कर रहे हो?
क्राउनिंग के बाद हाँ, क्राउनिंग के बाद नहीं, बहुत पहले से ही हम लोग पढ़ते आ रहे हैं, सुनते आ रहे थे, उस समय भी, अभी भी सुसाइड केसेस बहुत होते थे। तो उसको रोकने के लिए जैसे कि छोटे सा कुछ चीज़ हुआ, आज आजकल नहीं पहले भी टेंशन बोलते थे, टेंशन हो रही है, अब उसको स्ट्रेस का नाम दे दिया गया, धीरे-धीरे वो डिप्रेशन का नाम दे दिया गया और डिप्रेशन से अब वो सुसाइड केसेस में चले जा रहे हैं।
एग्ज़ैक्टली।
तो आप देखिए पर आवर 4 केसेस सुसाइड के हम लोग दिखते थे। जॉब नहीं मिलना, डाउरी केसेस और डोमेस्टिक वायलेंस कुछ भी हो, मतलब आदमी इतना वीक हो गया है कि वो एक चैलेंज कुछ आता है तो उसको फेस नहीं कर पाता है। आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, मेरे पास तो कुछ भी ऑप्शन नहीं था। जब मैंने जर्नी स्टार्ट की थी फाइनेंशियली और मेंटली, फिजिकली और आप एजुकेशन वाइज क्वालिफिकेशन सब कुछ मैंने अपना जो है ऐड ऑन करती गई, उसको क्या-क्या चाहिए वो ऐड करते हुए आगे बढ़ रही थी। जब मैं इतना कर सकती हूँ, मेरे पास कोई इतना बड़ा सिस्टम तो नहीं था कि उसको 10-15 म- लोग हैं और उसमें निकल के आ रहे हैं, ऐसा नहीं था। पर कर जब मैं कर पा रही हूँ, बीइंग अ वन सिंपल छोटे से शहर में रह करके आ सकती हूँ, तो बड़े शहरों के लोग तो और अच्छा कर सकते हैं।
तो इसी केस में आप कर रहे हो, मतलब जहाँ पर भी लोगों को
पर लोग वीक हो जाते हैं और वो सुसाइड कर लेते हैं, तो उनको लिए हम लोग ने एक प्रोग्रामिंग स्टार्ट किया, जैसे यूथ के लिए स्किल सेट, वैसे उनके लिए कि उनको बाहर निकालना है और डिप्रेशन के उसमें से उनको चेंज करना है माइंडसेट, कि पॉजिटिविटी लानी है उनकी सिस- उसमें पॉजिटिविटी के Lack of positivity only they are taking such kind of action. One second भी सोचते नहीं कि उनके पेरेंट्स का क्या होगा।
एग्जैक्टली, आपके बाद जो लोग सफ़र करते हैं वो सफ़र करते हैं रियलिटी में।
हाँ, that is not the end.
आप सफरिंग को किसी भी तरीके से ख़त्म नहीं कर सकते सुसाइड से।
हाँ, that is not the end. इसीलिए ये स्किल सेट जो है, इसको ही मेन बना करके हम लोगों ने एक लाइफ से रिलेटेड करके उनको जो है माइंड पूरा है, ब्रेन जो है वो काम करता है हर एक चीज़ में।
आप बड़ा बदलाव कर रही हैं और हमारी ये कोशिश रही है कि हम कम वक्त में ज़िंदगी में ऐसे बहुत से अनछुए पहलू होते हैं जिनको हम समेट कर ला पाएँ। मैंने कोशिश ये की कि हम वो हिस्से छू पाएँ जिससे लोगों को कुछ सीखने को मिले और पर्सनैलिटी क्या है lakkshmirao की वो करीब से जानने का मौका मिले। इस उम्मीद के साथ कि ये सफ़र अभी बहुत बाकी है, हम बहुत बात करेंगे आगे और शुभकामनाएं आपके आगे के करियर के लिए। आप बहुत कुछ ऐसा बदलाव लेकर आए जिससे सिर्फ आपकी ज़िंदगी में बदलाव ना हो, कामयाबी सिर्फ आपकी ना हो, वो कामयाबी में बहुत से लोग और जुड़े हैं, जैसे जुड़ते रहें।
Thank you so much.
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
नमस्ते, thank you so much.
Thank you.